सो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की अपनी इस बेहतरीन स्टोरी को। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर बताया जा रहा है कि this is the story of a boy who was very good and intelligent. ये कहानी एक लड़के की है जो बहुत अच्छा और समझदार था। This is the story of a boy who was very good and intelligent. वो कभी किसी का बुरा नहीं चाहता था और ना ही किसी के पीठ पीछे उसकी बुराई करता था। इसे हम इंग्लिश में बोलेंगे he never wanted to harm anyone और speak ill of others behind their backs. किसी के पीठ पीछे उसकी बुराई करना, इसके लिए हम बोलेंगे speak ill of others behind their back. तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि he never wanted to harm anyone, वो कभी किसी को नुकसान पहुंचाना नहीं चाहता था, और speak ill of others behind their backs, और किसी के पीछे उनकी बुराई नहीं करता था। इनफैक्ट यानी वास्तव में, इनफैक्ट सच तो ये था, if anyone spoke ill of someone in front of him, यदि कोई उसके सामने किसी की बुराई करता था, किसी के बारे में बुरा बोलता था, if anyone spoke ill of someone in front of him he would discourage them. अब यहाँ पर डिस्करेज का मतलब देखो, जब हम किसी को इनकरेज करते हैं तो यानी हम किसी को, को कोई कोई काम कर रहा है हम उसे इनकरेज कर रहे हैं, यानी उसे हम उसकी हिम्मत बढ़ा रहे हैं कि करो इस काम को। लेकिन जब हम डिस्करेज करते हैं यानी हम उसे रोकते हैं कि ऐसा मत करो। तो यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि ही वुड डिस्करेज देम, यानी अगर कोई उसके सामने किसी की बुराई करता था तो ही वुड डिस्करेज देम, वो उनको डिस्करेज करता था, मना करता था, saying that he didn't like speaking और लिसनिंग टू अदर्स फॉल्ट्स। तो वो रोकता था दूसरों को ये कहते हुआ कि उसे दूसरों की गलतियां सुनना या सुनाना पसंद नहीं है। He would discourage them saying that he didn't like speaking और लिसनिंग अदर्स फॉल्ट्स, यानी दूसरों में क्या कमी है उसे ना तो उसको ये कमियां सुनना पसंद है और ना ही किसी की कमियां इस तरीके से उसे बताना पसंद है। This is why he didn't have any friends and always remained alone. इसी वजह से उसका कोई दोस्त नहीं था और हमेशा वो अकेला ही रहता था। यहाँ पर बताया जा रहा है कि वो ना तो किसी की बुराई सुनता था ना करता था, दूसरों को मना भी करता था किसी की बुराई बुराई ना करो। तो ये बताया जा रहा है कि यही वजह थी उसकी कुछ, इन्हीं वजहों से, इसी वजह से वो उसका कोई दोस्त नहीं था, वो हमेशा अकेला रहता था। This is why he didn't have any friends and always remained alone. इसी वजह से उसका कोई दोस्त नहीं था और वो हमेशा अकेला रहता था। अब बताया जा रहा है कि मैं उससे पहली बार स्कूल में मिला था जब मैंने उसी की कक्षा में एडमिशन लिया था। I met him for the first time in school when I took admission in the same class as him. तो यहाँ पर अब राइटर बता रहा है कि उसके उसकी मुलाकात कैसे हुई। बता रहा है कि I met him for the first time in school, मैं उससे पहली बार स्कूल में मिला था। When I took admission in the same class as him, जब मैंने उसी क्लास में एडमिशन लिया था। I still remember how he silently sat alone in the class. मुझे अब भी अच्छे से याद है कि वो कैसे चुपचाप क्लास में बैठा रहता था। मुझे अब भी अच्छे से याद है कि वो कैसे क्लास में चुपचाप बैठा रहता था। इंग्लिश में बोलेंगे I still remember how he silently sat alone in the class.
He would either be reading a book or writing something. बताया जा रहा है कि वो या तो कुछ पढ़, कोई किताब पढ़ता रहता था, था या कुछ लिखता रहता था। पास्ट के बारे में उसकी आदत बताने को क्या करता रहता था। He would either, या तो हम यूज टू का यूज करेंगे या वुड का। He would either be reading a book, या तो किताब पढ़ता हुआ रहता था, और राइटिंग समथिंग, या कुछ लिखता हुआ रहता था। Some kids in the class warned me to stay away from me, यानी मैं नया नया था उस क्लास में, तो दूसरे बच्चे जो पुराने थे, जो उसे अच्छे जानते थे, उन्होंने मुझे वार्न किया था, चे-, चेतावनी दी थी कि इस लड़के से दूर रहना। Some kids in the class warned me to stay away from him saying that, ये कहते हुए कि he was crazy, कि वो पागल है। यहाँ पे हम वॉज का यूज़ करेंगे, इसका नहीं करेंगे है के लिए, क्योंकि पास में बात चल रही है। Saying that he was crazy, वो ये कहकर मुझे वार्न करते थे कि उससे दूर रहना। सेइंग that कहते थे कि he was crazy, कि वो पागल है। And didn't know what was happening in the world, और उसे नहीं पता कि दुनिया में क्या चल रहा है। And didn't know what was happening in the world. They advised me to keep my distance, यानी उन्होंने मुझे सलाह दी कि अपनी दूरी बनाए रखें इससे। They advised me to keep my distance. He was a truly different boy. तो यहाँ पर राइटर बता रहा है कि वो सच में एक अलग लड़का था। He was a truly a different boy, वो सच में एक अलग लड़का था, बट not crazy और डम्ब, लेकिन वो पागल या डम्ब नहीं था, लेकिन वो पागल और डम्ब नहीं था, बट not crazy और dumb. He was simply a disciplined person, वो बस एक डिसिप्लिन में रहने वाला लड़का था, वो एक अनुशासित लड़का था। He was simply a disciplined person. He had his own set of principle and rules in life. उसकी ज़िंदगी में उसके खुद के कुछ प्रिंसिपल्स, कुछ रूल, कुछ रेगुलेशन थे। He had his own set of principles and rules in life. उसकी ज़िंदगी में उसके खुद के कुछ प्रिंसिपल और कुछ रूल थे, विच ही ऑलवेज फॉलोड, जिन्हें वो हमेशा फॉलो करता था, जिन्हें वो हमेशा मानता था, which he always followed. The question arises as to why people called him crazy. यानी अब सवाल उठता है कि लोग उसे पागल क्यों कहते थे। The question arises as to why people called him crazy. सवाल उठता है कि लोग उसे पागल क्यों कहते थे। And the answer might be, और इसका जवाब शायद हो सकता है, यहाँ पर बताया जा रहा है कि and the answer might be that in our society, कि हमारी समाज में a decent and silent person, एक शरीफ और एक चुप रहने वाला इंसान, someone who doesn't make fun of others, एक ऐसा इंसान जो दूसरों की मजाक ना उड़ाता हो, doesn't make vulgar comments about girls, लड़की के बारे में, लड़कियों के बारे में उल्टा सीधा ना बोलता हो, and treats everyone with respect, और दूसरों के साथ इज्जत से पेश आता हो, is often labelled as crazy, उसे अक्सर क्या समझा जाता है? पागल समझा जाता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन का जवाब दिया जा रहा है कि the question arises as to why people called him crazy. सवाल उठता है कि लोग उसे पागल क्यों कहते थे। And the answer might be, और जवाब हो सकता है that in our society, के हमारे समाज में a decent and silent person, एक शरीफ और चुप रहने वाला इंसान, समवन, एक ऐसा इंसान who doesn't make fun of others, जो दूसरों की मजाक ना उड़ाता हो, doesn't make vulgar comments about girls, लड़की के बारे, लड़कियों के बारे में उल्टा सीधा ना बोलता हो, and treats everyone with respect, और सबको रिस्पेक्ट के साथ पेश करता हो, यानी सबसे रिस्पेक्ट के साथ पेश आता हो, इज्जत के साथ पेश आता हो, is often labelled as crazy, उसे अक्सर क्या समझा जाता है हमारे समाज में? क्रेजी, पागल। This is just my belief, ऐसा सिर्फ मेरा मानना है, and I could be wrong, और मैं गलत भी हो सकता हूँ। तो लास्ट में जो राइटर है वो कह रहा है कि this is just my belief, यानी जिसकी स्टोरी है वो बता रहा है कि this is just my belief, ऐसा सिर्फ मेरा मानना है, and I could be wrong, और मैं गलत हो सकता हूँ। सो फ्रेंड्स, आज की स्टोरी में बस इतना ही। आपको ये स्टोरी कैसी लगी ज़रूर बताना।